स्वागत है आप सभी का दोस्तों मेरे चैनल प्रोग्रामिंग विद नितिन में। आज इस ट्यूटोरियल में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप google meet पे meeting कैसे schedule कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ओपन करना है और आपके अकाउंट पे लॉगिन कर लेना है। जैसे कि मेरा यहाँ पे अकाउंट लॉगिन है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको schedule Meeting के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे एक नया टैब ओपन हो जाएगा। ये जो टैब है ये गूगल कैलेंडर का टैब है और ये आपके उसी अकाउंट से लॉगिन हुआ है। यहाँ पे आपको meeting का टाइटल देना है my meeting. यहाँ पे अगर आपको meeting की डेट सेट करनी है तो यहाँ से आप डेट सेट कर सकते हैं। यहाँ से आप स्टार्ट टाइम और यहाँ से आप एंड टाइम सेट कर सकते हैं। अगर आपको ये meeting को रोज़ रिपीट करना है तो यहाँ से आप इसको डेली कर सकते हैं। तो ये जो meeting है ये डेली इसी टाइम पर रिपीट होगी। अब इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे ये जो meeting का कोड आपको मिल गया है इसे आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। और अगर आप चाहते हैं कि इस meeting का नोटिफिकेशन आप अपने गेस्ट को भेज सकें, अपने पार्टिसिपेंट्स को भेज सकें, तो यहाँ पे आपको उनका ईमेल आईडी एंटर करना है वन बाय वन। तो उन लोगों को इस meeting का नोटिफिकेशन मिल जाएगा, उन लोगों के पास एक मेल चला जाएगा इस meeting से रिगार्डिंग। और इतना सब करने के बाद आपको क्या करना है, सेव कर देना है। तो आपकी जो meeting है वो schedule हो गई है। कोड आपने कॉपी कर लिया है। यहाँ पे इसने एग्जांपल देके बताया जाए कि this how you will be notified, इस तरह से आपको नोटिफिकेशन मिलेगा जिस दिन की आपकी meeting जो है वो schedule है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये 9 तारीख की जो है ये meeting आपकी schedule हो गई है, पूरे वीक के लिए ये schedule हो गई है। तो इस तरह से आप meeting को schedule कर सकते हैं। उसका कोड जो है वो आपने कॉपी कर लिया है, तो आप व्हाट्सएप के थ्रू, इंस्टाग्राम के थ्रू या किसी भी मैसेंजर के थ्रू अपने पार्टिसिपेंट्स को भेज सकते हैं और वो उस meeting में ज्वाइन हो जाएंगे आपकी schedule करी हुई meeting में। और आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी है, जिस भी दिन आपकी meeting schedule है आपको 10 मिनट पहले, 15 मिनट पहले, 20 मिनट पहले एक नोटिफिकेशन आ जाएगा जिसके थ्रू आप अवेयर हो जाएंगे कि आपकी meeting जो है वो schedule है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और बने रहिए मेरे चैनल पे। आप लोगों से फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ में, एक नए ट्यूटोरियल के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। Stay safe, stay at home.